हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी चाहते हो अपने मोबाइल से घर बैठे इंटरनेट स्पेस स्टेशन को लाइव देखना तो एकदम सही वीडियो पर आए। उसके लिए आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। यहाँ मैं दिखाऊं आपको क्या करना है। क्रोम ब्राउज़र जो है उसको एप्लीकेशन को ओपन कर लेना। उसके बाद आपको सर्च बार में टाइप करना होता है stop spot the station, stop the spot the station आपको यहाँ टाइप करना है। जब आप टाइप करोगे तो आपको फर्स्ट वाली जो वेबसाइट्स है वो आ जाएगी। सिंपल उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नासा की जो ऑफिशियल साइट है इस पर आ जाना है। इस पर एक्चुअल में कुछ एक्चुअल करेक्ट कुछ नहीं शो हो पा रहा, हो रहा कभी नहीं हो पा रहा कि आपकी लोकेशन पे कब विजिबल होगा कब होगा। अब इसमें एक्चुअली दो चार दिन या चार पाँच दिन के ही दिखाता है। अगर लंबा देखना है तो उसके लिए मैं एक और नया मेथड बता दूं। उसके लिए एक नया मेथड है, एक एप्लीकेशन आता है I S I S S detector, वही आपके लिए कारगर है। चलिए मैं उसको भी दिखा दूंगा। अभी पहले यहाँ मैं यहाँ इस तरीके यहाँ आ जाओगे, यहाँ पर लोकेशन सेट करोगे और आप यहाँ से अपने जो भी आर एस एस की लोकेशन है वो यहाँ शो हो जाएगी। अब वो नया हम मैं दिखा दूँ आपको, ISS डिलेक्टर एक एप्लीकेशन है जो मैंने डाउनलोड कर रखा। इसे ओपन करोगे, ओपन करने के बाद ऊपर थ्री डॉट्स पर आपको यहाँ क्लिक करना है। जो यहाँ थ्री डॉट्स आपको दिख रही है इस पर क्लिक करना है और नीचे यहाँ पूरी जानकारी camera H D, NASA T V, NASA light या अंदर का बाहर का जो चाहो आप या इस एप्लीकेशन में देख सकते हो। उसके बाद यहाँ सब कुछ इवेंट जो भी होगा वो यहाँ दिखेगा आपको। सिंपल ISS डिलेक्टर यहाँ दिख रहा है, उस पर क्लिक करना है। उस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ देखोगे कि पासिस आपकी जो करंट लोकेशन है उसमें यहाँ कितने पासिस हैं। मैं यहाँ विद इन थ्री डेज मतलब सॉरी ट्वेंटी डेज़ का यहाँ दिख रहा है तो मैं यहाँ दिखा दूँ, दिन में नहीं दिख रहा है, यहाँ नहीं देख सकते। हमें 16 अगस्त को 2024 को यहाँ हमारी लोकेशन पे विजिबल हो रहा है। यहाँ एंडिंग टाइम देख लिए 6 मिनट 13 सेकंड हमें ये दिखा है, दिखेगा। और लगभग दो दिन दो घंटे और 9 मिनट के बाद यहाँ की जो टाइमिंग्स है वो शो हो रही है। इस तरीके से आप देख सकते हो इसका जो डायरेक्शन है साउथ से नॉर्थ ईस्ट की तरफ है। यहाँ जैसे ये टिक दिख रहा है तीर का निशान, यहाँ पर आपको देख लेना किस तरीके की जो आपकी लोकेशन है एकदम सेट है, सटीक से उसी दिशा में आपको देखना है। जब ये टाइमिंग है ये एप्लीकेशन आपको नोटिफिकेशन देगा और आपको यहाँ दिखा देगा। मेरे में यहाँ बहुत से देख लीजिए, मैं यहाँ दिखा रहा हूँ कि मेरे कई यहाँ पासेस हैं जो कि मैं आपको यहाँ इस तरीके से दिखा पा रहा हूँ। इस तरीके से आप अपने क्या कर ISS को देख सकते हो। मैंने देखा है तो मैं लाइव यहाँ आपको दिखा दूँ।